संघवाद। संघवाद। संघवाद को देश में एक से अधिक स्तर की सरकारों के रूप में परिभाषित किया जाता है। उदाहरण, भारत में सरकार विभाजित है। पहला स्तर केंद्र में, दूसरा स्तर राज्य स्तर, तीसरा स्तर पंचायती राज। भारत ने संघवाद क्यों अपनाया? संविधान निर्माताओं ने दो कारणों से सरकार की संघीय प्रणाली को अपनाया। एक, देश का विशाल आकार। दो, क्षेत्रीय और भाषाई विविधता। भारत एक विशाल देश है। इसे ऐसी प्रणाली की आवश्यकता थी जिसमें राज्यों को अपने कार्य संचालित करने के लिए स्वायत्तता दी जा सके। भारत में विशाल विविधता के कारण केंद्र में बैठा एक व्यक्ति विभिन्न राज्यों के लोगों की समस्याओं का समाधान नहीं कर सकता था। यह महसूस किया गया कि स्थानीय लोग अपनी समस्याएँ सबसे अच्छी तरह से जानते हैं, इसलिए केंद्र और राज्य के बीच शक्ति का बंटवारा होना चाहिए। भारतीय संघवाद की विशेषताएँ। भारतीय संविधान में ऐसी सूचियाँ शामिल हैं जो उन मुद्दों का विस्तार से वर्णन करती हैं जिन पर प्रत्येक स्तर की सरकार कानून बना सकती है। इसी तरह संविधान यह भी बताता है कि सरकार का प्रत्येक स्तर किए जाने वाले काम के लिए नकदी कहाँ से हासिल कर सकता है। राज्य न केवल केंद्र सरकार के संचालक होते हैं, बल्कि संविधान से भी अपनी शक्ति प्राप्त करते हैं। सरकार का संसदीय रूप। अपने प्रतिनिधियों को चुनने में भारत के नागरिकों की सीधी भूमिका होती है। राष्ट्र का प्रत्येक नागरिक अपने सामाजिक आधार से स्वतंत्र चुनाव लड़ सकता है। ये प्रतिनिधि नागरिकों के प्रति जिम्मेदार या उत्तरदायी होते हैं।